Hello everyone, welcome back to my channel solo traveller. This is Ram your friend, और मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही ऑसम व्लॉग। तो आप जैसा कि देख रहे हो कि India में भाई स्पोर्ट्स बाइक का जो क्रेज़ है वो एकदम ऐसे बढ़ता ही चला जा रहा है। धीरे धीरे लोगों का मतलब जो एक रॉयल बाइक्स होती थी पहले, क्लासिक होती थी, हार्ले डेविडसन हो गई, हार्ले डेविडसन का वैसे भी भाई बोरिया बिस्तर समेटा जा चुका है India से। तो ये चीज़ों से ये चीज़ें पता चलती है कि कहीं ना कहीं जो न्यू जनरेशन है वो आपकी एग्रेसिव बाइक्स की तरफ जा रही है, स्पोर्ट्स बाइक की तरफ जा रही है, फेड बाइक हो गई, आपकी ट्रैक रेडी बाइक्स हो गई, इनकी तरफ जा रही है। तो अगर आप अभी अभी आपने सोचा है कि हाँ मुझे भी बाइकिंग करनी स्टार्ट करनी है, स्टार्ट कर रहे हो, तो आप किसी छोटी बाइक से ही स्टार्ट करोगे, क्योंकि एकदम से अगर आप किसी थाउजेंड सीसी बाइक पे जाते हो, लीटर क्लास में जाते हो, तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की हो जाता है। तो एंट्री लेवल के लिए हमारे पास कौन सा ऑप्शन है, तो ये व्लॉग मैं उस चीज़ को इंडिकेट करने के लिए लाया हूँ ताकि आपको एंट्री लेवल बाइक लेने से पहले सोचना ना पड़े। तो इसका पार्ट वन है, अगर ये आप लोगों को पसंद आया तो मैं पार्ट टू भी ज़रूर बनाऊंगा। तो यहाँ पे मैं एंट्री लेवल की दो ऐसी बाइक्स ला रहा हूँ जो अपने लेवल में बिल्कुल मतलब स्टार्टिंग की बाइक है। अगर आप फेड बाइक लेना चाहते हो, ट्रैक रेडी बाइक लेना चाहते हो, गुड लुकिंग बाइक लेना चाहते हो, बहुत ही अग्रेसिव बाइक लेना चाहते हो, अगर आप चाह रहे हो कि जहाँ से भी आप गुजरो तो भाई लोगों की मुंडियाँ आपकी बाइक को देखते ही घूम जाए, तो फिर मेरे सामने खड़ी है दो बहुत ही ऑसम बाइक्स। एक है आपकी Yamaha कंपनी की आर वन फाइव। भाई आप देखो क्या लुक्स हैं, मतलब बहुत ही ऑसम बाइक है। लुक्स के मामले में भाई कोई भी इसका मुकाबला नहीं है। मतलब अगर दस लोगों से आप पूछोगे तो उसमें से छः सात लोग आपको यही बोलेंगे कि one of the best good looking bike जो है वो आपकी आर वन फाइव है। और साथ में इसकी जो राइवल है वो बगल में आपकी खड़ी है आर सी के टी एम कंपनी की आर सी वन ट्वेंटी फाइव। तो भाई के टी एम कंपनी में अगर आप चाहते हो कि मैं फेयर्ड बाइक लूँ और कोई ट्रैक ओरिएंटेड बाइक लूँ, तो वहाँ पे अगर आपको कोई एंट्री लेवल की बाइक चाहिए तो वो है आर सी। और इन दोनों बाइकों को मैंने इसलिए चूज़ किया हुआ है क्योंकि ये दोनों ही बाइकें अपने एंट्री लेवल मतलब एंट्री लेवल की बाइक है, दोनों का प्राइस रेंज अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं आसपास ही है दोनों ही। अगर आप मैं आरसी की बात करता हूँ तो के टी एम आर सी अगर आप ऑन रोड लेते हो Lucknow में तो ये आपकी टू लाख थर्टीन थाउजेंड के आसपास आती है, दो लाख तेरह हज़ार में आपको ऑन रोड पड़ती है। वहीं पे अगर आप आर वन फाइव एम लेने जाते हो, आर वन फाइव के और भी मॉडल्स आते हैं, अगर आप चाहो तो एंट्री लेवल का मॉडल भी ले सकते हो आर वन फाइव वी फोर, तो आपकी दो लाख के आसपास आपका आ जाएगा। तो देखा जाए तो एक सौ पच्चीस सीसी होने के बाद वो बाइक ज़्यादा महंगी है और ये आपकी एक सौ पचपन सीसी होने के बाद भी उससे छः सात हज़ार रुपये सस्ते में आपको मिल जाएगी। एम लेना चाहते हो तो दो बीस के आसपास इस समय Lucknow में आ रही है, तो थोड़ी सी कॉस्टली हो जाएगी, छः सात हज़ार रुपये महंगी हो जाएगी। बट देखा जाए तो हाँ, एंट्री लेवल पे आप लेना चाहो तो उससे सस्ते में ले सकते हो। तो कंपेयर करना स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले इनको कंपेयर करते हैं लुक्स के लिए। तो भाई जैसा कि आप जानते हो कि जो लुक्स होता है वो नज़रिए के ऊपर होता है कि आदमी मतलब हर बंदे के लिए लुक्स की डेफिनेशन अलग हो सकती है। किसी को कोई बाइक पसंद आ सकती है, किसी को दूसरी बाइक पसंद आ सकती है। तो यहाँ पे मैं दोनों बाइक को ही एक एक पॉइंट देना चाहूँगा, क्योंकि दोनों ही बाइक्स बहुत ही ज़्यादा गुड लुकिंग है, बहुत ही अच्छा राइडिंग पोस्चर है। सामने से देखोगे तो फुल फेयरिंग के साथ आती हैं, बहुत ही स्टनिंग लुक के साथ आती हैं। सेकंड अब ले चलते हैं इनके इंजन की तरफ। तो बाइक में अगर लुक्स के बाद कोई दूसरी चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो वो है बाइक की इंजन। बाइक की जान होती है, बाइक की जितनी भी परफॉर्मेंस होती है वो इंजन के थ्रू ही आती है। तो सबसे पहले आरसी की तरफ ले चलते हैं। तो आरसी की जो आपका इंजन है वो है आपका 125 सीसी का इंजन है, पर एग्जैक्टली आप देखोगे तो 124.7 सीसी का इंजन है। तो ये आरसी का इंजन है, ये आपका फोर स्ट्रोक इंजन है, फोर वॉल्व इंजन है और साथ में लिक्विड कूल टेक्नोलॉजी के साथ आता है। तो लॉन्ग रूट पे आपको दिक्कत नहीं होने वाली है, लिक्विड कूल आपको मिल रहा है। पावर की फिगर की अगर मैं बात कर लूँ तो ये आपकी 14.5 bhp की पावर जनरेट करता है 9250 rpm के ऊपर और बारह ट्वेल्व एन एम का टॉर्क जनरेट करता है 8000 rpm के ऊपर। तो ये थे इसके पावर फिगर। अब मैं लेके चलता हूँ आपको आर वन फाइव की तरफ। तो आर वन फाइव भाई यहाँ पे बाजी मार लेता है इंजन के मामले में। आर वन फाइव का आपका इंजन है 155 सीसी का, तो 155 सीसी का इंजन है और पावर फिगर भी सेम है। जैसा कि आपको पता है कि ज़्यादा कैपेसिटी का इंजन है, उसी हिसाब से पावर फिगर की इसकी ज़्यादा है। ये आपका 18.4 bhp की पावर जनरेट करता है और जहां मैं टॉर्क की बात करता हूं तो 14 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। तो भाई पावर के मामले में भी ये आरसी से ज़्यादा है। तो इंजन और परफॉर्मेंस के मामले में मैं आर वन फाइव को वन पॉइंट देना चाहूँगा। यहाँ पे आर वन फाइव को मिलते हैं वन पॉइंट, आरसी को मिलते हैं ज़ीरो पॉइंट। अब आके लेके अब हम इसको लेके चलते हैं फीचर्स की तरफ कि क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं। तो चलिए बात करते हैं हम आपके फीचर्स की। तो सबसे पहले ले चलता हूँ मैं आपको आर सी वन ट्वेंटी फाइव की तरफ। तो ये रहा इसका मीटर। भाई मीटर आप ऑन करोगे बहुत ही सुंदर मीटर है, पूरा का पूरा एलसीडी स्क्रीन है। लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें मिसिंग है। इन्फॉर्मेशन तो आपको बहुत सारी मिलती है, बट यहाँ पे कोई मोड नहीं है आपके पास, ना ही ट्रैक्शन कंट्रोल यहाँ पे मिल रहा है आपको। वहीं पे अगर मैं आर वन फाइव की तरफ चलता हूँ, आर वन फाइव के अगर मैं आपके तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपको मिलती हैं दो बहुत ही कमाल की चीज़ें। यहाँ पे आपको मिलता है मोड भी, यहाँ पे आपको दो राइडिंग मोड मिलते हैं, एक आपका रोड मोड मिलता है, दूसरा आपका स्पोर्ट्स मोड मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको मिल रहा है ट्रैक्शन कंट्रोल। तो ये चीज़ें आपकी फर्स्ट इन द सेगमेंट है। साथ में आर वन, साथ में आपको आर वन फाइव में आपको मिलता है क्विक शिफ्टर, जो कि बहुत कमाल का है भाई। अगर आप स्पोर्ट्स में चाहते हो, अगर आप ट्रैक ओरिएंटेड बंदे हो तो भाई ये आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाला है क्विक शिफ्टर। बहुत ईजिली आपको बिना क्लच का यूज़ किए आप शिफ्ट कर सकते हो। लाइटिंग की तरफ अगर मैं आपको ले चलता हूँ तो आर वन फाइव में पीछे आपको हैलोजन इंडिकेटर्स मिल रहे हैं, बैक लाइट आपकी एल ई डी है। अगर मैं आपको आगे की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपको एक यहाँ पे आपको एक प्रोजेक्टर हेडलाइट मिलती है, साथ में दो बहुत ही खूबसूरत आपको डी आर, डी आर एल्स मिलते हैं। इसके अलावा जो आपके इंडिकेटर्स हैं वो आपके हैलोजन वाले हैं। बगल में वहीं अगर मैं आरसी में आपको ले चलता हूँ तो यहाँ पे मामला थोड़ा सा उल्टा है। यहाँ पे आपके जो इंडिकेटर्स है वो तो आपके एलईडी है, बट जो आपकी लाइट है वो आपको हैलोजन लाइट मिलती है। तो मुझे लगता है कि लाइट है यार, इतना पैसा अगर ये लोग ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं लाइट जो थी वो आपको कम से कम एल सी मतलब एलईडी लाइट्स मिलनी चाहिए थी। पीछे की तरफ ले चलता हूँ तो यहाँ पे आपकी जो बैकलाइट है वो आपकी एलईडी है, साथ में आपके जो इंडिकेटर्स हैं वो भी एलईडी हैं। तो फीचर्स के मामले में मैं एक पॉइंट आपका यहाँ पे आर वन फाइव को देना चाहूँगा, क्योंकि क्विक शिफ्टर और वहाँ पे जो आपका ट्रैक्शन कंट्रोल मिल रहा है, ये चीज़ें आपकी मतलब इस इस मॉडल में और इस स्टार्टिंग रेंज में आर वन फाइव आपको प्रोवाइड कर रही है, तो ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ी बात हो गई। अब ले चलते हैं राइड क्वालिटी और कंफर्ट की तरफ। तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि जो ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लूँ तो आर वन फाइव जो है इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है ये आपकी वन सेवेंटी एम एम की दे रही है, तो इंडियन रोड्स पे भी आप इसको ईजिली चला सकते हो। वहीं पे अगर मैं आर सी वन ट्वेंटी फाइव की तरफ आपको लेके चलता हूँ तो इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपकी 158 एम एम की मिल रही है, तो ये थोड़ी सी आर वन फाइव से कम है, तो ये कहीं ना कहीं किसी ऊंचे आपके स्पीड ब्रेकर पे आपको दिक्कत दे सकती है। सीट की बात कर लूँ तो सीट का जो कुशन है आरसी का ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ही अच्छी सीट्स हैं। बैठ के मैं दिखा देता हूँ। तो अगर आपकी हाइट, अगर आप आर सी वन ट्वेंटी फाइव चलाना चाह रहे हो तो आपकी हाइट एक बहुत ही अच्छी हाइट होनी चाहिए, क्योंकि इसकी जो सीट हाइट है वो आपकी 824 एम एम की है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर आपकी हाइट 5556 से कम है तो कहीं से भी आपको कंफर्टेबल नहीं लगने वाली, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। राइडिंग पोजीशन की बात कर लूँ तो भाई नई वाली आरसी है तो थोड़े से हैंडल इसके अपराइट दे रखे हैं, तो लॉन्ग डिस्टेंस बहुत ज़्यादा लॉन्ग तो आप नहीं चल सकते, पर फिर भी थोड़ी बहुत अगर आप लॉन्ग चलाना चाहते हो तो आपको इतना ज़्यादा शोल्डर पेन या बैक पेन नहीं होने वाला है। तो इस चीज़ के मामले में इन्होंने सुधार किया है, तो राइडिंग क्वालिटी आपको अच्छी मिलने वाली है। आर वन फाइव एम की तरफ अगर मैं आपको ले चलता हूँ तो यह इसकी सीट्स भी आपकी काफ़ी अच्छी है, बट मुझे लगता है कि आर सी की सीट जो है वो ज़्यादा बेटर हैं। अगर मैं इस पर बैठ के दिखाता हूँ, जो सीट हाइट है आपकी आर वन फाइव की वो आपकी आठ सौ बारह, आठ सौ पंद्रह एम एम है, एट वन फाइव एम एम है। तो ये थोड़े से शॉर्ट अगर राइडर हैं तो वो भी ईजिली चला सकते हैं। हैंडल इसके आर सी जैसे ही हैं थोड़े थोड़े। अगर एक पोस्चर की बात करूँ तो मुझे लगता है आरसी का और आर वन फाइव का जो पोस्चर है वो दोनों लगभग सेम ही है। तो यहाँ पे दोनों टाई हो जाते हैं राइडिंग में। अगर राइडिंग कंफर्ट की बात करूँ और पोस्चर की बात करूँ तो यहाँ पर दोनों गाड़ियाँ जो हैं वो टाई हो जा रही हैं। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो परफॉर्मेंस में मैं बता देता हूँ, मैं आपको यहाँ पे एक आई बटन में दिखा दूंगा, मैंने इन दोनों की ड्रैग रेस की थी। तो भाई ड्रैग रेस के मामले में 100% अगर आप बात हो, अगर आप परफॉर्मेंस लवर हो, आप चाहते हो आपकी बाइक एक टॉप स्पीड पे जाए, अच्छा पिकअप हो, तो वहाँ पे आर वन फाइव आपकी ईजिली आगे निकल जाती है। मतलब मैंने पिलियन के साथ भी टेस्ट किया था, यहाँ पे दो लोग बैठे हुए थे, आर सी पे एक सिंगल बंदा बैठा था, उसके बाद भी आर वन फाइव जो थी वो ईजिली आगे निकल जा रही थी। टायर्स की बात कर लेता हूँ तो भाई दोनों में ही आपकी स्पोर्ट्स वाले टायर लगे हुए हैं, दोनों ही आपके एलॉय व्हील देते हैं, दोनों ही आपके डुअल चैनल एबीएस पे हैं, और साथ में जो सस्पेंशंस हैं दोनों में ही, में ही आपको यूएसडी अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिल रहे हैं। तो इन दोनों मामले में कहीं पे भी किसी भी कंपनी ने कोई भी कमी नहीं की गई है। दोनों में आगे आपके अपसाइड डाउन डाउन सस्पेंशन दे रखे हैं, पीछे दोनों में ही आपके मोनो हाइड्रोलिक मोनो शॉकर्स दे रखे हैं। दोनों ही आपके एडजस्टेबल है। जहाँ पे KTM की आपकी आरसी है वहाँ पे आपको दिखेगा सेवन सेटिंग्स है, तो आपको उसको एडजस्ट कर सकते हो। वहाँ पे आपके आर वन में ये चीज़ थोड़ी सी लेबैक है, यहाँ पे आप पीछे का जो शॉकर है इसको एडजस्ट नहीं कर सकते, वो आपका एक कंपनी फिटेड सेटिंग के साथ आता है, कोई एडजस्टेबल शॉकर नहीं है। तो यहाँ पे इस चीज़ में मैं KTM को एक पॉइंट देना चाहूँगा। तो अब आते हैं कंक्लूज़न की तरफ। तो भाई शूटिंग मुझे थोड़ी देर के लिए रोकनी पड़ी थी क्योंकि इतनी ज़्यादा धूप है कि गोप्रो भाई भी अपने झेल नहीं पाए, ओवरहीट हो गए। दोबारा स्टार्ट करते हैं। तो मैं करने वाला था कंक्लूज़न की बात। तो भाई मेरी तरफ से अगर मैं बोलूँ, आप मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है, तो मैं जाऊँगा आर वन फाइव एम की तरफ, क्योंकि इसके जो पॉइंट्स हैं वो ज़्यादा अच्छे हैं। आपको सेम रेंज में मिलती है बेटर इंजन, बेटर परफॉर्मेंस, ज़्यादा टॉप स्पीड, ज़्यादा फीचर्स और एक ज़्यादा गुड लुकिंग बाइक, क्योंकि मेरे हिसाब से आर वन फाइव थोड़ी सी ज़्यादा बेटर दिखती है आर सी वन ट्वेंटी फाइव से। बट ये मैंने आपको बताया है कि भाई जो लुक्स होते हैं वो टोटली टोटली नज़रिए के ऊपर करते हैं। कई लोगों को आर सी वन ट्वेंटी फाइव ज़्यादा बेटर लिख सकती है गुड लुकिंग में, तो उस चीज़ को हम छोड़ देते हैं। बट इसके अलावा भी फीचर्स और इंजन की जो पावर है, परफॉर्मेंस है, वो बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। अगर आप टॉप मतलब एक एंट्री लेवल की स्पोर्ट्स बाइक लेना चाहोगे तो आप चाहोगे कहीं पे भी आपको फील ना हो कि आप कहीं पे हो मतलब होल्ड बैक कर रहे हैं। इसके अलावा एक थोड़ी सी चीज़ मैं और बता पाऊँ कि टूरिंग के लिहाज से आरसी थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि इसमें आपको जो कैपेसिटी मिलती है, पेट्रोल टैंक मिलता है, वो आपका 13.7 लीटर का मिलता है। वहीं आर वन फाइव में जो पेट्रोल टैंक मिलता है वो आपका 11 लीटर, लीटर का मिलता है। एवरेज लगभग लगभग दोनों का सेम ही है, 40 के आसपास आपको दोनों का एवरेज मिल जाएगा। बट इसका पेट्रोल पंप आपका बड़ा है तो आपको ज़्यादा रेंज मिल जाती है। तो अगर आप टूरिंग करना चाहते हो तो ज़्यादा रेंज मिलेगी, बट वहीं पे आपको अगर टूरिंग कर रहे हो तो आपको पावर के मामले में कहीं ना कहीं लगेगा कि आपको होल्ड बैक करना जा रहा है, क्योंकि क्रूजिंग स्पीड उतनी ज़्यादा इसकी नहीं है। आर वन फाइव पे आप इजीली काफ़ी लंबे टाइम तक क्रूज़ कर सकते हो। तो ये था आज का आपका व्लॉग। और अगर आप चाहते हो कि आर वन फाइव जो इस व्लॉग की विनर रही है उसको अगर मैं आर एस टू हंड्रेड के साथ कंपेयर करूँ तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, मैं नेक्स्ट व्लॉग इसका आर एस टू हंड्रेड के साथ कंपेयर करके लाऊंगा। तो ये था आज का आपका व्लॉग। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए। मेरा सोशल मीडिया लिंक यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। This is Ram solo traveller signing off.